United Forum of Bank Union के आह्वान पर आहूत देशव्यापी बैंक हड़ताल ऋषिकेश में पूरी तरह से सफल रही। ऋषिकेश के सभी बैंकों में ताले लटके रहे, जिसके चलते आज करोड़ों रुपए का कारोबार प्रभावित हुआ। United Forum of Bank Union ने केंद्र सरकार को भारतीय बैंक संघ IBA के अड़ियल रवैये और जन विरोधी नीतियों के विरोध में हड़ताल का आह्वान किया था। इसी मुद्दे पर 21 दिसंबर को भी बैंकों में हड़ताल रही थी। इन सबके बीच बुधवार की सुबह बेहद उग्र तेवरों के साथ प्रदर्शनकारी बैंक कर्मी रेलवे रोड भारतीय स्टेट बैंक के सामने एकत्र हुए और सरकार और IBA के विरुद्ध नारेबाजी करते हुए सरकार के रवैये पर कड़ा ऐतराज जताया। अखिल भारतीय बैंक अधिकारी संघ के ऋषिकेश केंद्र के प्रतिनिधि महेश चितकारिया ने बताया कि न्यूनतम वेतन, NPA वसूली, नई पेंशन योजना को समाप्त करना, पारिवारिक पेंशन में सुधार और बैंकों में नई भर्ती हेतु स्टाफ की अत्यधिक कमी के मुद्दे जैसी मांगों पर हड़ताल की गई है। IBA के साथ वेतन समझौता पिछले वर्ष नवंबर से अभी तक नहीं हो पाया है। समझौता हमेशा स्केल A से स्केल 7 तक के अधिकारियों के लिए होता था, लेकिन इस बार IBA ने स्केल 3 तक के वेतन समझौता करने का प्रस्ताव दिया है, जिसके विरोध में IBA की बैठक में कोई नतीजा न निकलने के कारण बैंक कर्मी हड़ताल पर जाने को मजबूर हुए हैं।
हमारी सरकार की जन विरोधी नीतियाँ, आर्थिक विरोधी नीतियों के विरोध में और हमारे 11वें वेतन समझौते में जो विलंब होता जा रहा है नंबर और निजीकरण, बैंकों के निजीकरण की ओर अग्रसर होते हुए सरकार के जन विरोधी नीतियों के विरुद्ध आज हमारे समय समय सारे देश के जितने भी समस्त बैंक हैं, आज सारे कर्मचारी अधिकारी लोग हड़ताल पे हैं और हमारे वेतन समझौता और जो दूसरे बैंकों के मर्जर के विरोध में हमारी ये हड़ताल लगातार चलती आ रही है। और सरकार यदि अभी भी चेती नहीं तो आने वाले समय में हम न केवल अनिश्चितकालीन हड़ताल के लिए अग्रसर होंगे, जिसका खामियाजा सरकार को भुगतना पड़ेगा आने वाले समय में।
कितने करोड़ की ट्रांजैक्शन आज प्रभावित हुई है ऋषिकेश में?
लगभग हमारे ऋषिकेश में लगभग 50 से 60 करोड़ की डेयरी की ट्रांजैक्शन जो होती है उसका आज क्लियरिंग में और सारे बैंकों के लेन देन में
तकरीबन 150 करोड़ की ट्रांजैक्शन ओवरऑल आज जो है ऋषिकेश सेंटर में प्रभावित रहेंगी।
का प्रभावित हुई है।